Hello friends, welcome back to our channel Northeast vloggers. दोस्तों, आज ये वीडियो काफ़ी खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम लोग नॉर्थ ईस्ट के meghalaya, Assam और अरुणाचल से जुड़ी हुई हर उन बातों को जानेंगे जो आप लोगों को सचमुच में बहुत हेल्प करेगा अगर आप लोग NorthEast India के इन जगहों को घूमने के लिए आना चाहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि ये वीडियो में बहुत सारी अहमियत देने वाली बातों को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। और आइए आगे बढ़ते हुए NorthEast India के इन खास चुनिंदा जगहों के बारे में डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हुए सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि हमारे ही एक वीडियो जो हमने Kaziranga National Park के ऊपर बनाई थी, उस वीडियो के ज़रिए पूरे भारतवर्ष से बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े और लास्ट ईयर हमारे सहारे भारत के अलग अलग जगहों से आकर साढ़े आठ सौ से ज़्यादा लोगों ने Kaziranga National Park की अपनी ट्रिप पूरी की और उनमें से लगभग 132 लोगों ने meghalaya में शिलोंग cherapunjee वाली ट्रिप पूरी की और arunachal pradesh की tawang सर्किट में लगभग 16 लोगों ने अपनी ट्रिप को पूरा किया। तो दोस्तों, हमने Kaziranga सफारीज़ के नाम पर हमारी ट्रैवल एजेंसी की स्थापना करते हुए एक प्रयास हमने किया ताकि आप लोगों तक हम पहुंच पाएँ और आप लोगों के ट्रिप को पूरा करने की एक सफलतापूर्वक कोशिश भी हमने की। तो एक्चुअली शुरुआत तो हम लोगों ने Kaziranga National Park को ध्यान में रखते हुए किया था, लेकिन आप ही लोगों के आगे बातों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने अपनी ये प्रयास Kaziranga Assam से बढ़ाकर पूरे Assam और फ़िलहाल अब meghalaya और अरुणाचल तक हम लोग बढ़ा चुके हैं अपने दायरे को। और इस दायरे में हम लोग पूरा काम करते हुए कई अलग अलग सर्किट्स जो यहाँ के पॉपुलर सर्किट्स हैं उन सर्किट्स में भी हम अपनी ट्रिप को पूरा करवाते हैं। तो आगे जब आप लोग घूमने के लिए यहाँ आना चाहेंगे Assam, अरुणाचल या फिर नॉर्थ ईस्ट के इस साइड में, तो आप हमसे कांटेक्ट कर कर इन पॉपुलर जगहों को आप घूम सकते हैं। तो दोस्तों, हमारी ट्रैवल एजेंसी का नाम है Kaziranga सफारीज़। हमारी ईमेल आईडी है Kaziranga safaris at the rate Gmail dot com और हमारी वेबसाइट अभी फ़िलहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है, बहुत ही जल्द आपको दिखने लगेगी। लेकिन आप अगर हमें सर्च करना चाहते हैं तो Kaziranga सफारीज़ ये नीचे लिखा हुआ है, आप स्पेलिंग नोट कर लीजिए। सफारीज़ में थोड़ा सा फ़र्क है, एक ई एक्स्ट्रा है। Kaziranga सफारीज़ के नाम से अगर आप हमें सर्च करते हैं तो गूगल मैप में और आप हमें जस्ट डायल में ढूंढ सकते हैं और हमारे डिटेल्स और रिव्यूज़ को जानकर आप हमारे साथ जुड़ने का निर्णय अपना आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। नॉर्थ ईस्ट के इन चुनिंदा जगहों के बारे में बहुत सारी ज़रूरी बातें आज इस वीडियो में हम लोग आगे करेंगे जो आप लोगों के लिए सचमुच ही बहुत हेल्पफुल होगा अगर आप लोग NorthEast India के खासकर इन जगहों में घूमने के लिए आना चाहते हैं।
तो दोस्तों, ये तो हुई हमारी बातें।
तो इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए इनिशियली मैं आप लोगों की ही बातों को शेयर करना चाहूँगा क्योंकि कई लोग मुझे फ़ोन करते हैं और ये कहते हैं कि चलिए मैं नॉर्थ ईस्ट घूमने के लिए आ रहा हूँ, फलाना दिन में मैं जाके वहाँ पहुँचूँगा, मुझे तीन दिन में आप शिलोंग और Kaziranga का ट्रिप करवा दीजिए।
या फिर कई लोग फ़ोन करते हैं कि मेरे पास केवल छः ही दिन है, मुझे शिलोंग भी जाना है, Kaziranga भी करना है और तवांग भी जाना है अरुणाचल में। तो इस तरीके के काफ़ी फ़ोन मेरे पास आते हैं जो एक्चुअली हमें लगता है अनप्लैंड है, पर आप लोगों को लगता होगा कि आप लोगों ने अपनी प्लानिंग बहुत बढ़िया से की होगी और शायद आप लोगों को इतने ही दिनों में ये जगह घूमने के लिए हो जाएगी। तो दोस्तों एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। वो इसीलिए क्योंकि इन जगहों में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में मिनिमम 40 से 50 किलोमीटर चलने में पहाड़ी इलाकों में दो दो घंटे लग जाते हैं। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक्चुअली कई लोग जो ये फ़ोन कर कर पूछते हैं कि ऐसा कीजिएगा, मुझे तीन दिन में आप पूरा शिलोंग का ट्रिप करवा दीजिए। तो जबकि शिलोंग की ट्रिप में अगर आपको पूरा शिलोंग का ट्रिप करना है, जिसे हम लोग कहते हैं पूरा, यानी डबल डेकर जो ब्रिज है वहाँ भी आप जाएंगे तो छः दिन चाहिए होता है केवल शिलोंग शिलोंग के लिए, यानी meghalaya के लिए। और अगर आप डबल डेकर के ब्रिज के साइड में नहीं जाना चाहते हैं तो पाँच दिन में आप शिलोंग का ट्रिप कर कर रिटर्न पहुंच सकते हैं आगे दूसरी डेस्टिनेशन में। और अगर आप Kaziranga में पूरा ट्रिप करना चाहते हैं तो Kaziranga में लगभग आपको तीन दिन चाहिए। लेकिन अगर आप शॉर्ट टू शॉर्ट करना चाहते हैं तो आप एक रात में भी Kaziranga को निपटा सकते हैं, वो हो जाती है। लेकिन तवांग सबसे बड़ी चीज़ है। अरुणाचल में लोग तवांग के साइड में इस बेल्ट में जो तवांग सर्किट में कई जगह आता है, जैसे कि dirang, बोमदिला, आगे bumlapass वगैरह घूम के आने पर वापस सेड़गांव वगैरह, तो इन जगहों में घूमने के लिए लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि मुझे मुझे तवांग जाना है, मैं Kaziranga विजिट करते हुए तवांग पहुंचूंगा, मुझे छः दिन में ट्रिप पूरा करना है। तो ये संभव नहीं है। मैं आप लोगों को वही बताना चाहता हूँ कि तवांग के लिए अगर आप प्लान कर रहे हैं तो कम से कम साथ में अगर Kaziranga लेते हैं तो मिनिमम 11 डेज आप अपना हाथ में रखिए, 11 से 12 दिन। एक दिन का बफर चाहिए होता है जब आप पहाड़ी इलाकों में घूमने के लिए आते हैं। वो एक दिन एक्स्ट्रा आपको कहाँ कब ज़रूरत होगा आप नहीं भी कह सकते हैं। नहीं होगा तो किसी दिन होटल में रेस्ट ले लीजिएगा, बहुत थकान होती है पहाड़ों में ट्रैवल करने पर। लेकिन मेरे एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि आप अपने ट्रिप को प्लान करने से पहले अगर आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं और इस वीडियो के ज़रिए मैं आप लोगों को फिर बताना चाहूँगा कि एक बार आप हमें हमारे नीचे दिए गए इन नंबरों पे कांटेक्ट ज़रूर करें। ट्रिप की प्लानिंग के बारे में आप हमसे जानें। बहुत ही कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो ट्रैवल एजेंसी तो चलाते हैं लेकिन डिटेल में आपसे सारी बात करने के लिए हिचकिचाते हैं, लेकिन हम वैसा आपके साथ नहीं करेंगे। आप जब हमारे साथ जुड़ेंगे तो हमारी पहली अहमियत ही यही होती है कि हम आपके बारे में जानें और आपको सही चीज़ बताएं कि एक्चुअली कौन से ट्रिप में आपका कितना दिन लगने वाला है, ताकि आपका प्लानिंग सही हो। और सबसे बड़ी बात इसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कई लोग क्या करते हैं कि फ़्लाइट्स के टिकट्स वगैरह बना लेते हैं, मतलब कब लैंड कर रहे हैं और अब कब वापस जाएंगे, तो रिटर्न टिकट्स भी साथ में बना लेते हैं। बीच में दिन है छः, अब उनको जाना है जगह ज़्यादा, तो कैसे सेट करेंगे? तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अपनी ट्रिप की प्लानिंग करके टिकट्स वगैरह बनाने से पहले अगर आप मेरी ये वीडियो देखते हैं तो एक बार मुझे कांटेक्ट ज़रूर कीजिएगा। आगे आप हमसे अपनी ट्रिप की बुकिंग करवाएं ना करवाएं वो आपकी इच्छा है, हम तो यहाँ हैं आपकी सेवा में आगे सब कुछ आपको करके देने के लिए, क्योंकि जो लोग हमारे साथ जुड़कर आगे लास्ट ईयर जा चुके हैं ट्रिप कर कर, अगर वो लोग भी आज ये वीडियो देख रहे हैं, मैं तो चाहता हूँ सर आप लोग कमेंट्स में ये ज़रूर बताएं कि आप लोगों को हमारे साथ जुड़कर ये ट्रिप करने में लास्ट ईयर आपको कैसा लगा। कई लोगों की बेहतरीन कमेंट्स हमें मिली है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि अगर आप ही लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बार कमेंट नीचे ज़रूर लिखिएगा। तो दोस्तों, अपनी ट्रिप की प्लानिंग करते समय आप हमसे कांटेक्ट ज़रूर करें ताकि आपको पता चले कि आपकी रिटर्न टिकट आपको कब बनवानी है। चाहे आप अपनी फ़र्स्ट टिकट बना लिया हो, कब आप आएंगे कब लैंड करेंगे नॉर्थ ईस्ट में, वो आपने कर लिया हो, लेकिन मेरा अनुरोध है कि आप रिटर्न टिकट्स ना बनाएँ। मेरे साथ बात करके आपको जो सही लगे उस अनुसार अपनी प्लान सेट करें। कहीं रीसेट करना पड़े तो वो भी कीजिए, ताकि आप यहाँ जब घूमने के लिए आते हैं आपको यहाँ हर एक सुविधा के साथ हम आपको घुमा पाएँ। और नॉर्थ ईस्ट के इस ट्रिप को पूरा करने के लिए एक्चुअल में कितना दिन चाहिए इसकी जानकारी आपको मिले, तो उसी तरीके से हम आगे सही ढंग से आपकी ट्रिप को प्लान भी कर पाएंगे। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट में अगर आप लोग घूमने के लिए आना चाहते हैं तो इस तरीके से चाय बागान तो आपको बहुत सारे मिलेंगे पास में से देखने के लिए, और आप अगर चाहें तो जो इसके टॉप लीव्स होते हैं उसकी भी जानकारी आपको मिलेगी। लेकिन पूरे नॉर्थ ईस्ट में जैसे कि आपको मालूम है सात स्टेट्स हैं जिसको हम लोग सेवन सिस्टर्स कहते हैं, तो इन सात स्टेट्स में कई अलग अलग सर्किट्स हैं जिसमें आप घूमने के लिए पूरे नॉर्थ ईस्ट में आप आगे बढ़कर जा सकते हैं। लेकिन इस पूरे नॉर्थ ईस्ट में से हम लोग केवल तीन स्टेट्स का ही ट्रिप वगैरह करवाते हैं, Assam, अरुणाचल और meghalaya. तो आइए आगे बढ़ते हुए इन तीन राज्यों में जो अवेलेबल Tourist Circuits है उसके बारे में डिटेल में जानते हैं, और आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि इन सर्किट्स में से कौन-कौन से सर्किट्स ऐसे हैं जिनमें हम लोग अपनी ट्रिप्स की प्लानिंग वगैरह करते हैं।
तो दोस्तों, सबसे ज़रूरी चीज़ जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं वो ये है कि हम आपके ट्रिप को कस्टमाइज़ कर कर एक बेहतरीन ट्रिप बनाकर आपको देंगे। आपके पसंद का होगा और आपके लिए हर उन सहूलियतों को हम रखने के लिए कोशिश करेंगे जो आपको ज़रूरत होगी। और एक ज़रूरी चीज़ जो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं वो ये है कि meghalaya में कई लोग Wari Chora घूमने के लिए जाना चाहते हैं, वो एक्चुअली हम लोग अपने ट्रिप के साथ इंक्लूड नहीं करते हैं। वो इसीलिए क्योंकि meghalaya का जो पॉपुलर सर्किट्स है वो अगर इधर है तो Wari Chora इधर है, वो टोटली बहुत डिफरेंट डायरेक्शंस में है, जिसके चलते वहाँ तक जाना वापस आना एक्चुअली अलग हो जाएगा पूरा सिस्टम। अगर आप गुवाहाटी से चालू करते हैं, आपको गुवाहाटी से Wari Chora जाकर आना पड़ेगा वापस गुवाहाटी, और फिर गुवाहाटी से आपको शिलोंग साइड में इधर आना पड़ेगा। तो और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी वो ये है कि Wari Chora का जो इलाका है वो बहुत ही इंटीरियर है और काफ़ी इंटीरियर होने के कारण बहुत रिस्की रहता है, रास्ता एकदम ख़राब है। तो दोस्तों, हम लोग Wari Chora इंक्लूड नहीं करते हैं। बार बार आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ।
कि अगर आप हमारे साथ अपनी ट्रिप को प्लान करते हैं तो केवल Wari Chora को छोड़कर बाकी की जगहों की प्लानिंग हम आपको करके देंगे।
तो दोस्तों, आगे बढ़ते हुए अब बात आती है ILP की। जी हाँ, इनर लाइन परमिट। अगर Northeast India के आप इन तीन जगहों में घूमने के लिए आना चाहते हैं, Assam, meghalaya और अरुणाचल, आपको इनर लाइन परमिट की ज़रूरत होगी केवल अरुणाचल के लिए। तो ये इनर लाइन परमिट अरुणाचल के लिए आप ऑनलाइन भी बनवा सकते हैं और जिस जगह में आप जाना चाहते हैं उस जगह में के एंट्री गेट पर जाकर भी आप बना सकते हैं। लेकिन हमारी सलाह होगी कि आप इस इनर लाइन परमिट को एडवांस में ऑनलाइन बनवाएं, या तो आप अपना से खुद बना सकते हैं। साइट्स इसके अवेलेबल हैं, दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, आप डिटेल चेक कर लीजिएगा। और या तो फिर आप बुकिंग अपनी ट्रिप हमसे करवाते हैं तो आप हमसे भी बनवा सकते हैं। हमारी तो सलाह यही रहेगी कि आप अपना इनर लाइन परमिट एडवांस में बनवा लें, क्योंकि अगर आप अपने इनर लाइन परमिट उस वक्त वहाँ गेट में चल कर बनवाना चाहेंगे तो शायद आपको थोड़ी सी मुश्किलात भी फेस करनी पड़ सकती है। वो इसीलिए क्योंकि उस वक्त वो ऑफिसर जो उन कागज़ों में दस्तखत करेंगे उनकी अवेलेबिलिटी भी वहाँ मायने रखता है कि अगर उस वक्त वो वहाँ अवेलेबल है तो आपका तो वो दस मिनट में हो जाएगा, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो आपको डेढ़ से दो घंटा भी वहाँ वेट करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, इनर लाइन परमिट के लिए आपको एक फ़ोटोग्राफ, एक आईडी प्रूफ, साथ में एक एड्रेस प्रूफ और अपनी फैमिली डिटेल्स चाहिए होता है। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ जो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, पहले तो इसके फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ हुआ करते थे,
अब अरुणाचल सरकार ने इस फीस को हाल ही में बढ़ाकर 300 किया है।
तो कितने दिनों के लिए आप लेंगे उसके आधार पर भी फ़ीस चेंज होती है। तो जब भी आप इसे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आपको वहाँ सारी डिटेल मिल जाएगी और अंततः जो भी बिल बनकर आएगा उस बिल का पेमेंट आप परमिट के एप्लीकेशन को सबमिट करने के बाद वापस लॉगिन कर कर आपको करनी होती है और कुछ ही दिनों में अप्रूव्ड होकर आपको अपनी इनर लाइन परमिट ऑनलाइन आपको मिल जाएगी। और दोस्तों, आगे बढ़ते हुए ILP के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप ILP अपने लिए बनवाते हैं, खासकर अरुणाचल में किसी भी जगह जाने के लिए जहां आपको कम से कम सात से आठ दिन लग जाता है, तो पर हेड ILP का खर्चा आपको नहीं नहीं करके भी पाँच सौ रुपया आएगा अगर आप ILP online बनवाते हैं। तो इसके लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जबकि मैंने ही खुद सलाह दिया है कि आप ऑनलाइन पहले बनवाएं तो आप फ़ायदे में रहेंगे, लेकिन अगर आप ऑफलाइन भी बनाते हैं वहाँ पहुँचकर तो आपको बहुत ही कम पैसे में ये आपकी ILP बन जाती है। तो यहाँ ऑफलाइन की रेट फ़िलहाल आपको लगभग जगह के अनुसार थर्टी रुपीज़ से लेकर फिफ्टी रुपीज़ या तो फिर हंड्रेड रुपीज़ तक मैक्सिमम पर हेड का हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आप ILP के बारे में सोचते हैं आगे ILP बनाने के लिए, तो ये प्योरली आप ही का डिसीजन रहेगा कि आप किस तरीके से ILP के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं। तो दोस्तों, आइए अभी आगे बढ़ते हुए पैकेजेस के बारे में जानते हैं। अगर आप अपनी ट्रिप की बुकिंग हमसे करवाते हैं तो उन पैकेजेस में क्या-क्या रहेगा और कैसे किस तरीके की पैकेज हम आपको प्रोवाइड करेंगे, आइए आगे बढ़ते हुए उसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, पैकेजेस के बारे में सबसे पहले बात करते हुए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग जब भी हमें कांटेक्ट करते हैं तो आप लोगों के सारी डिटेल्स को हम जानने के बाद पूरी पैकेज को आपके लिए आपके अनुसार कस्टमाइज़ करके आगे देते हुए उन पैकेजेस में आप शुरुआत से लेकर अंत के दिनों तक आपको अगर गाड़ी चाहिए होगी तो उस गाड़ी का प्रबंध हम लोग आपको करके देंगे। छोटी गाड़ी से लेकर बड़ी गाड़ी तक हर तरह की गाड़ी आपको हमारे पास मिल जाएगी। छोटी गाड़ी में आप होंडा WRV से लेकर बड़ी गाड़ी टेम्पो ट्रेवलर तक आपको पर डे के बेसिस में मिल जाएगी। हाँ दोस्तों, इसमें एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि पर डे की रेट्स अलग होते हैं और ड्रॉपिंग के चार्जेस अलग होते हैं। अगर आप गाड़ी केवल ड्रॉपिंग के लिए लेते हैं ताकि गाड़ी एक जगह से दूसरी जगह जाकर आपको छोड़ कर आ जाएगी, वहाँ से आगे आप दूसरी गाड़ी करेंगे तो आपको वो ड्रॉपिंग चार्जेस लगेगा। या तो फिर अगर आप गाड़ी हमारे साथ पूरे छः सात दिन आठ दिन के लिए लेते हैं तो आपको पर डे के हिसाब में रेट लगेगा। इनोवा के रेट्स हो, आर्टिगा के रेट्स हों, चाहे उसमें महिंद्रा महाराजो हो, कुछ भी हो, गाड़ी अलग-अलग गाड़ी की अलग-अलग रेट्स है, जिसके अनुसार आप अपनी गाड़ी पसंद कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हुए मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि इस पैकेज में आप लोगों के रहने के लिए जो भी होटल्स ऑन the way चाहिए होगा वो सारी की सारी होटल्स की बुकिंग हम आपको करवा के देंगे। आप निश्चिंत रहें, वो बुकिंग्स होटल में ऐसा नहीं कि आपने हमें फ़ोन किया और हमने किसी भी होटल में आपकी बुकिंग करवा दी, ऐसा नहीं होगा। सारे के सारे होटल्स हमारे पैनल के होंगे। पैनल यानी उन होटल्स को हम लोग पहले से ही विज़िट कर चुके होंगे और चेक करने के बाद ही आपके लिए वो होटल सही है या नहीं है इसका चॉइस करने के बाद ही हम लोग लिस्ट अप करते हैं, क्योंकि सफाई होनी चाहिए, उसमें क्लीनलीनेस होनी चाहिए, आपको आपके सुविधा के अनुसार सारी चीज़ें वहाँ मिलनी चाहिए। अगर हम किसी जगह में आपकी बुकिंग करवा देते हैं और रात को आपको तकलीफ़ हो तो वो तकलीफ़ आपकी नहीं हमारी भी होती है, हमें भी बुरा लगता है, क्योंकि अगर आप कहीं कोई कंप्लेन रेज करेंगे या फिर आपको कोई तकलीफ़ होगी, वो जानने के बाद हमें भी तकलीफ़ होगी। तो दोस्तों, ये पूरी कोशिश रहती है कि हम आपको बेहतरीन से बेहतरीन गाड़ी दें, एक बेहतरीन ड्राइवर गाइड के रूप में आपके साथ दें, जिनको हर एक चीज़ की जानकारी हो, हर एक जगह का उनको पहचान हो, एक से एक बढ़िया होटल में आपको रखने का प्रबंध हम लोग करेंगे। हाँ, प्राइसेस आपके अनुसार होगा, जो प्राइस बैंड आप हमें बताएंगे उस प्राइस बैंड के अनुसार होटल की सिलेक्शन हम आपके लिए करेंगे। और साथ में जो भी पैकेज होगा गाड़ी का, उसमें मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि उसमें सब कुछ इंक्लूड होगा। ऐसा नहीं है कि रास्ते में चल के हमने अलग से आपसे पार्किंग मांग लिया, आपसे हमने ड्राइवर की खाने के लिए अलग से पैसा मांग लिया, टोल फीस मांग ली, वैसा नहीं होगा। हाँ, कभी-कभी हम लोगों को क्या होता है कि रेट के अनुसार अगर आपको एयरपोर्ट से पिकअप करना हो तो एयरपोर्ट में फ़िलहाल पार्किंग बढ़ा दी गई है, जहां पहले सौ रुपये की होती थी अभी एंट्री ही ढाई सौ रुपये में होती है। तो जिसके चलते हम लोग एयरपोर्ट की एक्स्ट्रा चार्जेस थोड़ा बहुत लेते हैं, आठ सौ से हज़ार रुपया, वो गाड़ी के ऊपर डिपेंड करता है, कभी-कभी पंद्रह सौ तक भी होता है। तो वो एक्स्ट्रा चार्जेस के अलावा कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपको हमारे साथ कहीं नहीं देना है। जो भी पैकेज हम लोग आपको बना के देंगे उस पूरे पैकेजेस में गाड़ी, होटल्स, साथ में ब्रेकफास्ट, रहने खाने पीने की हर एक सुविधा आपको उन होटलों में मिल जाएगी। और अगर आप हमारे साथ आगे बढ़कर Kaziranga तक आते हैं तो Kaziranga के हर एक जोन में सफारी करने के लिए जिप्सी का प्रबंध, आपको अंदर जाने के लिए फॉरेस्ट परमिट्स जो भी चाहिए होता है वो सब हम आपको करवा के देते हैं। और अगर आप अरुणाचल के लिए जाना चाहते हैं तो उनके वहाँ होम स्टेज, होटल्स वगैरह जो भी हैं वो हमारे सारे विजिटेड और चेक्ड होटल्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो वहाँ में भी अगर आप जाना चाहते हैं तो वहाँ के भी सारी चीज़ों का प्रबंध, साथ में जो ILP हमने थोड़ी देर पहले भी बात की, आपके अनुसार हम आपको सारी सुविधाओं का प्रबंध करते हुए एक बढ़िया सा पैकेज आपको बना कर देंगे। और दोस्तों, इन पैकेजेस की बुकिंग जब भी आप हमारे साथ पेमेंट कर कर कंफर्म करते हैं तो आगे आपको सारी आइटिनरी हम लोग प्रोवाइड करेंगे। पहले तो डिस्कस ज़रूर करेंगे, लेकिन अगर आप भी अपने लिए आइटिनरी का प्रबंध खुद करने के लिए रिसर्च वगैरह करते हैं ऑनलाइन में, तो भी अगर आप 10 जगह को ढूंढ के निकालते हैं तो हमारी गारंटी तो पक्का है कि अगर आप हमारे साथ वो ट्रिप करते हैं तो कम से कम 15 जगह तो निकल के आएगी, क्योंकि हम लोग यहीं रहते हैं और यही इन जगहों में सुबह शाम घूमते हैं। हर कोने में कि हर जगह में कौन से जगह में कहाँ किस साइड जाएंगे तो हमें क्या पास में मिलेगी, इसकी जानकारी हमें बहुत बेहतरीन तरीके से है दोस्तों। तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब भी आप लोग बुकिंग कंफर्म करेंगे एक टोटल आइटिनरी बनाकर हम लोग आपको देंगे और जैसे जैसे आपका समय पास में आएगा आपको करीबन 2 से 4 बार 5 बार तक हम लोग आपको वेदर रिपोर्ट देंगे कि आपने जब बुकिंग की थी तब वेदर रिपोर्ट क्या था और आज की क्या हाल है।
मौसम का क्या पोजीशन है, उसके अनुसार ठंडा कितना है, गर्म कितना है, आप क्या क्या कपड़े लेकर यहाँ आएंगे, किन किन कपड़ों की ज़रूरत आपको हमारे यहाँ पड़ सकती है, हर एक चीज़ों की जानकारी हम आपको देंगे। और आगे बढ़ते हुए जो भी पैकेज आप हमारे साथ बुक करते हैं उस पैकेज में बेहतरीन से बेहतरीन सुविधा प्लस सेटिस्फेक्शन की हंड्रेड परसेंट गारंटी हम आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों हमारे पैकेजेस के कुछ एक्सक्लूजन्स भी हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग अगर अपनी पैकेजेस की बुकिंग हमसे करवाते हैं तो इसमें कुछ एक्सक्लूजन्स भी हैं। जैसे कि अगर आप tawang में जाना चाहते हैं तो tawang सर्किट को कंप्लीट करते हुए tawang से आगे bumlapass जाने के लिए जो साढ़े पाँच हज़ार रुपये में गाड़ी वहाँ से लोकल आपको लेना पड़ता है वो हमारे पैकेज में इंक्लूड नहीं है। प्लस आप चाहे meghalaya हो, चाहे assam हो, चाहे arunachal हो, किसी भी जगह में जब भी आप जाएंगे उसमें लिस्टेड कोई भी आइटिनरी के प्लेसेस को जब आप घूमने के लिए उसके अंदर जाएंगे तो उस प्लेसेस के विजिटिंग साइट्स के जो भी वहाँ फ़ीस वगैरह होती है, एंट्री फ़ीस वगैरह, वो हमारे पैकेजेस में इंक्लूड नहीं है। वो छोटी छोटी एंट्री फ़ीस पचास रुपया, साठ रुपया, कहीं सौ रुपया, वो आपको अलग से देने पड़ेंगे। और एक ज़रूरी बात दोस्तों, ट्रांसपोर्टेशन के मामले में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जैसे कि मैंने आपको बताया, हर तरीके की गाड़ी आपको हमारे पास मिल जाएगी। गाड़ी में कितने लोग बैठेंगे उसके अनुसार गाड़ी के रेट्स अलग-अलग होंगे और आप क्या गाड़ी चूज़ करते हैं उसके अनुसार भी गाड़ी के रेट्स अलग-अलग होंगे। तो हमारे रेट्स दोस्तों काफ़ी रीजनेबल रेट्स हैं, आपको मार्केट के अनुसार कहीं से दस पंद्रह परसेंट आपको लेस ही मिलेंगे, तो इतना आप इत्मीनान ज़रूर रखिएगा। तो दोस्तों आइए अभी आगे बढ़ते हुए उन ज़रूरी बातों को जानते हैं कि अगर आप Northeast में घूमने के लिए आते हैं तो आपको किस किस तरीके की सावधानी बरतनी पड़ेगी। अगर आप अपने लिए खुद सेल्फ ड्रिवन कार्स वगैरह लेते हैं या बाइक्स वगैरह लेते हैं, या फिर इतने कुछ कहने बताने के बाद भी अगर आप लोग अपने लिए अपनी ट्रिप की प्लानिंग अपने तरीके से करते हैं। तो दोस्तों आइए इस ज़रूरी बात की थोड़ी सी डिस्कशंस हम लोग आगे करते हैं और फिर आगे बढ़ते हुए कुछ ज़रूरी मास फैक्टर्स के साथ इस वीडियो को हम लोग क्लोज़ करेंगे। तो दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूं कि कई लोग क्या करते हैं कि सेल्फ ड्रिवन गाड़ी लेते हैं और इन पहाड़ी रास्तों में खुद चलाकर मज़ा लेकर घूमकर अपनी ट्रिप को पूरा करना चाहते हैं। और कई लोग करते हैं क्या कि जैसे कि मैंने पहले भी बताया, कम से कम दिनों में एक गाड़ी बुक कर कर पूरे ट्रिप को बाई फोर्स कर कर एक एक दिन में बहुत बहुत लंबा टाइम सफ़र कर कर घूम घूम कर एक एक जगह में दो दो तीन तीन मिनट के लिए रुक कर या पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट के लिए रुक कर अपनी ट्रिप को पूरा करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो इन तरीके के केसेस में हमने ये देखा है कि अक्सर लोगों को अपने ट्रिप को आधे में रोककर वापस जाना पड़ता है अपने घर के ओर। वो लोग या तो सफ़र करते हैं या किसी तकलीफ़ से गुजरते हैं या फिर मसल क्रैम्प वगैरह होता है। बहुत सारी इस तरीके के चीज़ों को हमने देखा है, खासकर हमारे ही साथ दो तीन बार ऐसे हो चुका है। और कई लोग क्या करते हैं, गाड़ियों को लेकर आते हैं, जैसे कि Kaziranga National Park के लिए आ रहे हैं और गाड़ी को खड़ा कर दिया और उतर गए बीच में जंगल में अंदर चलकर हिरन और फिर दूसरे जानवरों को देखने के लिए पैदल ऐसे ही रोड साइड। तो दोस्तों ऐसा ना करें। लास्ट ईयर ऐसे एक घटना घट चुकी है जिसके चलते पुलिस के कई लोग और फॉरेस्ट के कई लोगों को मिलकर उन लोगों को बचाकर Kaziranga जंगल से बाहर निकाल कर लाना पड़ा है। तो दोस्तों आप लोगों से हमारी अनुरोध है कि आप अपनी ट्रिप की बुकिंग आराम से करवाएं। अगर आप खुद सेल्फ ड्रिवन गाड़ी भी लेते हैं तो समय लेकर करें सारी चीज़ों को, क्योंकि यहाँ पहाड़ों में ड्राइव करने के लिए आपको बहुत समय लगता है, जिसके चलते थकान आपको दूसरे या तीसरे दिन महसूस होता है। हम लोगों के साथ ऐसा अक्सर होता है। कई लोग हमें फ़ोन करते हैं कि भैया हमारी सुबह वाली जो जीप सफारी थी उसको आप कैंसिल करा दीजिए, ट्रिप तो कैंसिल होगी नहीं क्योंकि वो ज़ीरो डेज है, तो फिर उनका पैसा ऐसे ही लॉस होता है। क्यों वो क्यों कैंसिल करवा रहे हैं? क्योंकि वो शिलोंग से आकर Kaziranga नहीं पहुंच सकते हैं, गाड़ी को सेल्फ ड्राइव कर रहे हैं, फुल वहाँ घूम रहे हैं अकेले, उनको थकान ज़्यादा हो गया है और वो वहाँ रेस्ट लेना चाहते हैं, सुबह देर तक सोना चाहते हैं। तो दोस्तों कई सारी ऐसी बातें हैं जिसके चलते मैं बार-बार आप लोगों को ये चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारी अनुरोध है आपसे कि आप एक बार हमसे कंसल्ट ज़रूर करें, अपनी ट्रिप की प्लानिंग आप हमसे ज़रूर करवाएं। और आगे आपका इच्छा, जैसे मैंने कहा, अगर हम साथ होते हैं और आगे बढ़कर आपकी ट्रिप को प्लान कर कर आपको देने के लिए हम सामने रहते हैं तो बेशक आपको 100% सेटिस्फेक्शन की गारंटी हम अपने तरफ से आपको देते हैं। तो दोस्तों आइए अब आगे बढ़ते हुए अंततः मैं आप लोगों को कुछ मस्ट फैक्टर के बारे में बताना चाहता हूं जो काफ़ी ज़रूरी है अगर आप नॉर्थ ईस्ट के साइड में घूमने के लिए आना चाहते हैं और यहाँ अपनी ट्रिप की प्लानिंग करते हैं। सबसे पहली चीज़, आप लोगों को अपने आईडी प्रूफ सारे कैरी करने होंगे, जितने भी लोग आपके आ रहे हैं, जिसमें कि प्रॉपर एड्रेस सभी का हो। और अगर आपके कोई बच्चे हैं साथ में तो उनका बर्थ सर्टिफिकेट या फिर कोई एज प्रूफ आप लोग साथ ज़रूर लाइएगा। Kaziranga में खासकर बहुत ज़रूरत होता है क्योंकि 5 साल से नीचे आपका फ्री है, यानी 5 ईयर्स से नीचे आपका फ्री है और उससे ऊपर हर जगह आपको यहाँ टिकट लगता है। इवन elephantsafari के लिए भी आपको टिकट लेना पड़ेगा, चाहे वो बच्चा आपके गोद में बैठे या बगल में बैठे, ये बात की बातें हैं। तो दोस्तों यहाँ ट्रैवल इंश्योरेंस भी बहुत मायने रखता है। अगर आप करना चाहते हैं तो एक छोटा सा प्रीमियम आपको देना पड़ता है, मुश्किल से एक सौ पैंसठ रुपये की प्रीमियम आपको देनी होगी, जिसके चलते पूरा ट्रिप आपका एक सिक्योर ट्रिप बन जाएगा। जैसे कि 10 दिन या 15 दिन के लिए आप अपनी ट्रिप की बुकिंग हमसे करवाते हैं, उस पूरे टाइम के लिए आपको एक सौ पैंसठ से लेकर दो सौ रुपये तक की पर हेड की प्रीमियम आपको देनी पड़ेगी, जिसके चलते आपको एक बढ़िया कवरेज ट्रैवल इंश्योरेंस के रूप में मिलेगा, जिसमें हर एक सुविधा आपको मिलेगी। तो इन सारी बातों को डिटेल में जानने के लिए आप हमारे नीचे दिए गए इन नंबर्स पर हमें कांटेक्ट करते हुए अपनी ट्रिप की बुकिंग आप हमसे ज़रूर करवाएं।
तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और हाँ, आप लोगों में से जो भी आज हमारे इस वीडियो में नए हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आगे आने वाले हमारे इस तरीके के कई वीडियोस जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर हम कोशिश करते हैं कि आप तक उन बातों को पहुंचाएं, तो उन वीडियोस के बारे में आप डिटेल में जान पाएंगे। तो दोस्तों जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए चलते हैं, बाय बाय।